तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, वांगलिंग जब इटरनल थंडरबोल्ट के मेमोरीज को देखता है, तीन इमेजेस दिखते हैं, आखिरी इमेज में इसे एक बंदा दिखाई देता है और उसे देखकर ही थोड़ा सा हैरान हो जाता है जब वो बंदा पलटता है तो। अब आगे तो वांगलिंग इस बंदे को तो पहचान नहीं पाता है, लेकिन उसके लेफ्ट आई में इसे फाइव कलर का जी रियल्म दिखाई देता है। और वांगलिंग ने फाइव कलर जी रियल्म बस एक ही बार देखा था, नाडुओ की आंखों में। अब नाडुओ कौन था? वांगलिंग से एक बंदा सुजाकू पे मिला था। यह वही बंदा था जिसने सिटुनान का शिकार किया था, मतलब जितने लोग मिल के मारने गए थे सिटुनान को, ये उसमें से एक था। और वांगलिंग ने इसके कुछ बैग वगैरह ले लिए थे, तो ये अचानक से मतलब वांगलिंग का पीछा कर रहा था, अगर आपको याद हो तो। लेकिन बाद में ये वांगलिंग को छोड़ देता है और इसने बताया था अपने प्लेनेट के बारे में। और इसी के पास शायद सोल लेशर भी था, जो कि मतलब जब ये इंजर्ड हुआ होगा तो इधर उधर बिखर गया होगा। तो वांगलिंग एक चीज़ पे गौर करता है कि फाइव एलिमेंटल प्लेनेट नाडवो, फिलहाल इन चीज़ों को ये समझ लेता है। फिलहाल जो कि मेरी आदत है बार बार भूलने की, इसका जो थंडर पावर था काफ़ी स्ट्रांग हो जाता है। और अब ये कल्टीवेटर नहीं रह गया था, मतलब कल्टीवेटर तो है ही, बट इसका जो थंडर पावर था वो bolt of heaven defying thunder बन जाता है। और power level nirvana shatter late phase के काफ़ी करीब था। अब ये दरवाज़ा खोल के बाहर निकलता है। बाहर में कुछ बच्चे खेल रहे थे, थोड़ी थोड़ी बारिश भी हो रही थी, लेकिन जब बारिश ज़्यादा हो जाती है तो सभी लोग अंदर चले जाते हैं और बाहर में बस वांगलिंग खड़ा था। और अब ये वेस्टर्न सिटी की तरफ बढ़ता है, एक वाइन शॉप पर जाता है और जग ऑफ वाइन मांगता है। बंदा इसे तीन मॉडल क्रिस्टल मांगता है, ये दे देता है। अब ये सिटी के नॉर्थ साइड में जाने लगता है और बीच बीच में वाइन पीता था, एक कदम लेता था, ऐसा देखने में लग रहा था बहुत स्लो है, लेकिन बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा था। और इसी समय वो जो डाविश रोब वाला बंदा आया था जिसने कि पूरे सिटी को सर्च किया था एक स्पेल की मदद से, वो निकल रहा था। और कुछ लोग इसे मतलब वही सात लोग और फॉलो कर रहे थे और डिस्कस ये कर रहे थे कि शायद ये इस प्लेनेट पर नहीं है, लेकिन इसी स्टार सिस्टम में है। और ग्रैंड मास्टर यून लोगों ने फोरकास्ट किया था कि वो यहीं पर है और कुछ ही समय की बात है, उसका एकदम लोकेशन पिन पॉइंट कर देंगे, लेकिन अगर हम उससे पहले इसे पकड़ लें तो हमें इनाम अच्छा मिल सकता है। पर अचानक से बिजली कड़कती है और एक फिगर जिसने वाइन जग पकड़ा था प्रकट होता है। बहुत फास्ट था, मतलब कोई देख ही नहीं पाता, सातों बंदे भी नहीं देख पाते। और ये जो डाविश रोब वाला ओल्ड मैन था, इसके जस्ट तीन फीट पीछे ये प्रकट होता है। ओल्ड मैन डर जाता है, बट उसके पास समय नहीं था। और वांगलिंग लेफ्ट हैंड से इसके थर्ड आई को टच करता है, हल्का सा इसका सोल का पोर्शन निकाल लेता है और फिर यहाँ से चला जाता है। ओल्ड मैन को डर तो लगता है, मतलब अब ये भूल जाता है इसके साथ हुआ क्या था। इधर वांगलिंग थोड़ा दूर आके इसकी मेमोरीज को देख लेता है कि अच्छा ये चल रहा है, तो एंशिएंट स्टार सिस्टम मुझे ध्यान से ढूंढ रहा है और ये यून लो, इसका स्पेल खतरनाक है। अब वांगलिंग ये जो ओल्ड मैन का सोल था स्कैटर्ड थंडर क्लैन वाले हेड एल्डर का, उन्हें निकालता है। उनके पास पांच प्रकार के थंडर थे, छह प्रकार के कह सकते हो कि इनका सोल अभी खत्म नहीं हुआ है और ये उस थंडर्स को सम्मन कर रहे थे, बुला रहे थे, तो मैं बुला सकता हूँ, मतलब इनके सोल को यूज़ करके। और wang lin इनके ओरिजिन सोल को डिवोर कर जाता है और ये बोलता है heavenly thunder, earth thunder, origin thunder, ऐसे करके छह का नाम लेता है, अपीयर फॉर मी। क्योंकि wang lin अपने विल से हेड एल्डर का, जो कि अब अधमरे से थे या बोल सकते हो खत्म ही थे, इन्हें सम्मन कर लेता है। स्पेस में से छह प्रकार के थंडर बाहर निकलते हैं और wang lin की बॉडी स्वेल करने लगती, मतलब ये इतने पावरफुल थे। अच्छा था कि इसकी बॉडी एंशिएंट गॉड थी, लेकिन ये फिर खुद बोलता है कि यार मेरा जजमेंट गलत था। मतलब इसे लगता है कि यार थंडर्स ये बंदा बस सम्मन करता है, लेकिन उसके लिए बॉडी में भी ये थंडर पावर आने लगते अपने आप। और wang lin एक माउंटेन की तरफ बढ़ता है और फिलहाल इसके अंदर प्रवेश करके ये इन थंडर्स को क्रेजिली एकदम रिफाइन करने लगता है। इसे ये समझ में आता है कि इतने कम समय में, मतलब जब ये उस समय ट्राई कर रहा था, इन छह प्रकार के थंडर्स को डिवोर नहीं कर सकता, रिफाइन नहीं कर सकता। अब wang lin के जाने के बाद इंपीरियल सिटी के लोग का मतलब चेहरा बदल जाता है, जो पावरफुल कल्टीवेटर्स थे, और वो समझ जाते हैं क्योंकि वो थंडर पावर चमका था, छह प्रकार का थंडर। तो सभी लोग इस समय इसी डायरेक्शन में बढ़ते हैं और इस समय एक ब्लू टाइप के प्लेनेट को दिखाया जाता है, जहां पर आइलैंड था सेंटर में, फ्लावर्स अच्छे खासे थे, वुमेन बैठे हुए थे ब्लैक ड्रेस में, और इस समय एक बॉल था इनके हाथ में पानी का बना हुआ, जिसमें wang lin का चेहरा दिखाई देता है। और फाइनली ये wang lin का लोकेशन ढूंढ चुकी थी और बोलती कि जाओ बता दो, मतलब किसी बंदे को कि वो बंदा यहाँ पर है। यहाँ पर तीन लोग प्रकट होते हैं, इनकी बात सुनते हैं और फिर गायब हो जाते हैं। और इधर एक मिडिल एज मैन को दिखाया जाता है, जिनके पास एक बंदा आता है और कहता है कि सॉवरिन का ऑर्डर है, मतलब कौंसिल का, कि आपको इस बंदे को जाना है पकड़ने, उसके बदले में आपको रैंक सिक्स का डाओ स्पिरिट मिलेगा। अब ये भी काफ़ी खुश हो जाते हैं क्योंकि इनका पावर लेवल निर्वाणा वॉइड में था अर्ली फेज में, और उसकी मदद से शायद ही मिड फेज में जा सकते हैं। और इनका नाम था मास्टर सीमो। और ये खुद नहीं चाहते कि यार ये मैटर तो सिंपल है, तो मेरा अवतार काफ़ी होगा, तो इनका फिलहाल अवतार उस तरफ बढ़ जाता है। हालांकि ये थर्ड स्टेप पे नहीं था, फिफ्थ हेवन ब्लाइट पे था। इधर wang lin माउंटेन रेंज में छिपा हुआ था। कल्टीवेटर्स इसे सर्च कर रहे थे पर इसे ढूंढ नहीं पा रहे थे। तो पहले से ही wang lin के पास स्पिरिचुअल थंडर तो था ही, तो इस वाले स्पिरिचुअल थंडर को एब्जॉर्ब करने में इसे ज़्यादा समय नहीं लगता है। बस एक चीज़ इसके दिमाग में था कि कुछ भी हो जाए मैं जॉस फ्लेम को कल्टीवेट नहीं करूंगा। और अब ये पांचों प्रकार के थंडर्स को एक एक करके एब्जॉर्ब करना शुरू करता है। एक दिन निकल जाता है और यहाँ पर एक लाख से ज़्यादा कल्टीवेटर्स धीरे धीरे इकट्ठा हो चुके थे। मतलब ये लोगों ने आसपास पूरा प्लेनेट को ढूंढ लिया था, माउंटेन को भी सर्च किया था, लेकिन wang lin का पता ही नहीं लगा पा रहे थे। तो wang lin का कैसा था कि वो सराउंडिंग्स जो था, मतलब माउंटेन के साथ ही मर्ज हो गया था। मतलब माउंटेन हो या wang lin हो, आप दोनों को अलग अलग नहीं बता सकते। हेवनली थंडर को भी अब wang lin रिफाइन कर चुका था, तो अब इसका जो थंडर एसेंस था उसके आसपास दो थंडर्स घूम रहे थे, स्पिरिचुअल थंडर और हेवनली थंडर। बारी थी अर्थ थंडर की, तो wang lin ने उसे भी डिवोर कर लिया था कुछ घंटे पहले, और इसे पता था समय नहीं है इसके पास, तो चौथे थंडर को भी यानी ओरिजिन थंडर को भी डिवोर कर जाता है। और क्योंकि ओरिजिन थंडर इनर रियल्म के ही लोगों से बना था, तो उससे मर्ज करने में इसे ज़्यादा तकलीफ नहीं होता है, मतलब वो अपने आप ही इसके पावर में मर्ज हो जाता है और इसका पावर लेवल निर्वाणा शैटरर के पीक के करीब बढ़ रहा था। बारी थी मैग्नेटिक थंडर की और इसे ये फोर्सफुली रिफाइन करता है, इसलिए इसका पावर थोड़ा सा कम आता है क्योंकि समय वाला प्रॉब्लम आ रहा था, बहुत सारे लोग इकट्ठा हो रहे थे, मतलब अगर पूरा टाइम देके रिफाइन करता तो वो पावर अच्छे से सेटल होता। और अब ये छठवें थंडर दाओ थंडर को भी डिवोर कर जाता है और इसका power level finally nirvana shatter की पीक की तरफ बढ़ चुका था। और डाओ थंडर भी इनर रियल्म के कल्टीवेटर्स का ही था, मतलब उनके डाओ से बना था, तो ये भी इजीली मर्ज हो जाता है। तो वांगलिंग के राइट आई में जहां पर इसका थंडर एसेंस भी दिखता है, वहां पर छह प्रकार के थंडर रोटेट कर रहे थे। पावर लेवल निर्वाणा शैटरर के पीक पर लोग यहाँ पर बहुत सारे अभी भी ट्राई कर रहे थे इसे ढूंढने का, क्योंकि उन्होंने थंडर पावर को भी नोटिस किया था। और यहाँ पर एक सेक्ट था जैनयान करके, जो कि यहाँ पर इन लोगों को कुछ करने नहीं दे रहा था, नहीं तो ये लोग तो पूरा मतलब प्लेनेट को ही उबाल देते ताकि वांगलिंग को बाहर आना पड़े। और वांगलिंग सोच रहा था क्या मैं थर्ड स्टेप में पहुंच सकता हूँ बस मेरे थंडर एसेंस के दम पर, अगर ये पूरा हो जाए तो। इसका जी रियल्म जो था अब वो बाहर निकलता है कि जी रियल्म भी एक डिवाइन रिट्रीब्यूशन है और थंडर का एक प्रकार, प्रकार है कह सकते हो। मुझे नहीं पता कि डिवाइन रिट्रीब्यूशन में ये है कि नहीं, मतलब जो नौ प्रकार के थंडर है कंप्लीट करने के लिए, तो आज से ये जी थंडर ही मेरा सातवें प्रकार का थंडर बनेगा। मैं वांगलिंग हेवन का थंडर हूँ और मेरे शब्द मतलब ऑर्डर है, तो जी थंडर वापस आओ, मतलब इन द सेंस उसको बाहर निकालता है और थंडर एसेंस में मर्ज करने लगता है। तो जी एसेंस भी इसका राइट आई से एंटर करता है और वहां पर एक सातवां प्रकार का थंडर घूमने लगा था। तो वांगलिंग की आंखों में अब थंडर एसेंस के आसपास सात थंडर घूम रहे थे। थंडर जो था मॉर्टल्स को हर्ट भी नहीं करता है, लेकिन बहुत खतरनाक चमक रहा था। कल्टीवेटर्स जो कि वांगलिंग को ढूंढ रहे थे फिर से एक बार सर्च करने लगते। कई सारे तो हेवंस ब्लाइट पर थे। अब वांगलिंग निकालता है थंडर टोड को कि तुम मेरे फियर्स बीस्ट हो और तुम्हारे अंदर एक ब्लड लाइन है और तुम मेरे हेवन डिफाइंग नेचर को कल्टीवेट कर रहे हो, तो मैं तुम्हें कमांड करता हूँ as a lord of lord of thunder, मैं तुम्हें आठवां टाइप का थंडर बनाता हूँ, ब्लड लाइन थंडर। मुझे नहीं पता पहले क्या था, भाई का डायलॉग हमेशा एक ही रहता है, आज से तुम आठवें प्रकार के थंडर के नाम से इस दुनिया में जाने जाओगे। और इसका जो थंडर टोड था वो बाहर निकलता है, ब्लड के फॉर्म में सब बदल जाता है और वांगलिंग के राइट आई में एंटर कर जाता है। अब जो बादल थे वो उनका रंग चेंज होने लगता है, अलग ही माहौल था, मतलब कई लोगों की तो फटने लगती है। और वांगलिंग अब बोलता है आखिरी प्रकार का थंडर, मुझे नहीं पता पहले क्या था, लेकिन मैंने हमेशा से हेवन को डिफाई किया है, मैं भाग्य के सामने झुका नहीं हूँ, मैं दो हज़ार सालों से बैटल कर रहा हूँ, लेकिन मेरा विल वो कभी भी कमजोर नहीं पड़ा, मुझे कोई रिग्रेट नहीं है। मैं अकेले रहा लेकिन मेरा दिल शांत रहा। तो मेरा जो दिल है वो हेवन डिफाइंग हार्ट है, और जो मेरा विल है मतलब जो मैं कल्टीवेट करता हूँ वो हेवन डिफाइंग विल है। मतलब मैंने मेरी वाइफ के सोल के लिए हेवन से फाइट किया, चुरा भी लिया, और क्योंकि मैं आखिरी थंडर को नहीं ढूंढ सकता हूँ तो मैं अपने पूरे लाइफ के कल्टीवेशन को यूज़ करूंगा एक डिफाइंग थंडर बनाने के लिए, जो कि आज से पहले इस दुनिया में कभी भी नहीं था। तो वांगलिंग के कल्टीवेशन की वजह से एक थंडर का जन्म होता है, डिफाइंग थंडर। और ये बोलता है कि सेवन मिलियन वर्ल्ड में जो भी हुआ, मेरा जो थोड़ा हिचक भी था वो खत्म हो चुका है, क्योंकि हेवेंस अगर इनसेंसिटिव है तो कल्टीवेटर्स रजिस्ट करना ही चाहिए उन्हें।
और ये जो डिफाइंग थंडर था वांगलिंग के राइट आई में मर्ज हो जाता है, जो कि इसका खुद का बनाया हुआ थंडर था। अब वांगलिंग के थंडर एसेंस के आसपास नौ टाइप के थंडर घूम रहे थे, तो ये अब कंप्लीट हो चुका था नौ प्रकार के थंडर। और ये एक थंडर टैटू बनाते हैं वांगलिंग के राइट आई में, और जैसे थंडर टैटू बनता है एक अलग लेवल का पावर लेवल वांगलिंग के आसपास बढ़ने लगता है। थंडरस पावर स्पेस में एक गेट बनता है बहुत बड़ा सा, जिसे से उस तरफ देखने लगते हैं उस गेट को। इसे कहते हैं थर्ड स्टेप का void gate, great void gate. मतलब अगर आपको थर्ड स्टेप में जाना है तो ये गेट बनता ही बनता है। तो लोगों को विश्वास नहीं हो रहा था और वांगलिंग उस दरवाजे से एक अलग ऑरा फील करता है, एक पावरफुल ऑरा। जानता था कि शायद ये इसे तोड़ ना पाए, लेकिन ट्राई तो करेगा। अब इसका थंडर एसेंस जो इसके राइट आई में था खतरनाक लेवल से चमकता है और बोलता है मेरे थंडर एसेंस इस गेट को खोल दो, थंडर टैटू अपीयर। तो इसका थंडर टैटू प्रकट होता है राइट आई में से दस हजार फीट के आसपास, और आसपास के जो थंडर्स थे वो भी मानो ट्रिगर हो जाते और इस ग्रेट वॉइड गेट की तरफ चार्ज करते। अगर वांगलिंग इस दरवाजे को खोल दे तो ये थर्ड स्टेप में एंटर कर जाएगा, मतलब वो जो ग्रेट वॉइड गेट का पावर है इसे मिल जाएगा। लेकिन जैसे इसका थंडर पावर टकराता है वांगलिंग पीछे की तरफ जाकर गिरता है और खून की उल्टी करने लगता है, और वॉइड गेट में मतलब कुछ फर्क ही नहीं पड़ता है। दूसरी बार ये चार्ज करता है और ऐसा लग रहा था अब ये वॉइड गेट धीरे धीरे गायब हो रहा है, मतलब ट्रिगर तो कर लिया था इसने, ग्रेट वॉइड गेट को बुला तो लिया था, लेकिन ऐसे खोल नहीं पा रहा था। वांगलिंग को आता है गुस्सा और ये बोलता है कि मैं हूं लॉर्ड ऑफ थंडर, तो पूरे थंडर इकट्ठा हो जाओ। तो आसपास के एरिया से थंडर पावर अब चलना शुरू करते, इसकी तरफ बढ़ने लगते। धीरे धीरे पाँच लाख किलोमीटर से थंडर इधर आने लगते हैं और सभी पावर थंडर टैटू में इकट्ठा हो रहे थे। थंडर टैटू वॉइड गेट से जाके टकराता है, लेकिन शॉकवेव इतना खतरनाक था कि वांगलिंग इसका मतलब हर एक पोर से ब्लड निकलने लगता है, काफी दूर जाके गिरता है। आसपास के पहाड़ में भी क्रैक आने लगते हैं, लेकिन ये गेट थोड़ा सा खुल जाता है। जो थंडर था, जो वांगलिंग का हेवन डिफाइंग will था, इसे थोड़ा सा खोल देता है। लेकिन इसने वांगलिंग को कहीं ना कहीं उम्मीद दिया था। धीरे धीरे अब ये गेट गायब होने लगता है और वांगलिंग जमीन पे आके गिरता है। बट इस दौरान लोग जो शांत थे उनमें से एक बोलता है कि भाई ये बंदा इंजर्ड है, इससे हम मार देते हैं, हमें अच्छा खासा मेरिट मिलेगा। ये वही बंदा है जिसने स्कैटर्ड थंडर क्लैन को डिस्ट्रॉय किया था और जो भी इसे मार देगा उसका नाम मतलब स्वर्णाक्षरों में लिखा जाएगा। हम इसे मौका नहीं दे सकते कि ये रिकवर करे, नहीं तो ये बहुत पावरफुल है। बट वांगलिंग को पहले से पता था, ये तैयार था, इसे मालूम था ये लोग तो आएंगे ही आएंगे। वांगलिंग फिलहाल ये जो पहाड़ था पूरा इसे उठा लेता जो कि थंडर से भरा हुआ था, और इस पहाड़ को कई भागों में बांट करके हर तरफ फैला देता है। जितने भी लोग अटैक करते हैं इस पहाड़ से, थंडर माउंटेन से, उनका अटैक टकरा के डिस्ट्रॉय हो जाता है और कई की तो बॉडीज कोलैप्स कर जाती है, कई कई इवन ओरिजिन सोल भी खत्म हो जाता है। लेकिन ये इन्हें पता नहीं था कि वांगलिंग का पावर लेवल अब निर्वाणा शटर के पीक पर है, तो ये नॉर्मल लोग हैं इसकी नज़र में। ये जो माउंटेन था जहाँ वांगलिंग ने कल्टे, कल्टीवेट किया था, अब इसमें भी थंडर था, तो वांगलिंग से थंडर माउंटेन कहता है और ये बोलता है कि sealing thunder all of them, seal all of them. और थंडर काफी था इतना, इन सभी लोगों को, लाखों लोगों को यहाँ पर बांध देता है और थंडर टैटू इस दौरान प्रकट होता है और वांगलिंग इसे प्रेस करता है और जितने भी माउंटेन के टुकड़े थे उसमें थंडर टैटू का पावर जाता है। तो ये जो फॉर्मेशन Wanglin ने बनाया था ये काफ़ी स्टेबल था और ये लोग बीच में ही फंस जाते हैं, कोई भी इतना जल्दी से ब्रेक नहीं कर सकता था। Wanglin का चेहरा एकदम पीला पड़ गया था। ये जानता था कि ये तो अभी शुरुआत है, ये लोग मेरे पीछे और आएंगे, तो यहाँ से ये निकल जाता है स्पेशल बेंडिंग के थ्रू। और Wanglin सोचता है यार मेरा थंडर एसेंस कंप्लीशन की तरफ है, लेकिन फिर भी मैं ये ग्रेट वॉइड गेट को ओपन नहीं कर पा रहा हूँ। लेकिन कोई नहीं, अगर एक काफ़ी नहीं है तो मैं दो एसेंसेस से इसे तोड़ूंगा, दो काफ़ी नहीं होंगे तो मेरे पास पांच एसेंसेस है, पांचों को कंप्लीट करके इस ग्रेट वॉइड गेट को फोड़ ही दूंगा। और मैं जब थर्ड स्टेप में फिर पहुंचूंगा तो मेरे टक्कर का कोई रहेगा ही नहीं। इधर ये जो लाख कल्टीवेटर सील हुए थे फिलहाल ये आवाज़ नहीं निकालते, और यहाँ पर अभी भी थंडर टैटू का जो मार्किंग था इस माउंटेन्स पर दिख रहा था। और यहाँ पर दूर में एक मिडिल एज मैन दिखाई देते हैं जिन्होंने ग्रीन कपड़ा पहना था, और ये हैरान थे, ये पहाड़ों की तरफ नहीं दिख रहे थे, आसमान की तरफ देख रहे थे, क्योंकि इन्होंने ग्रेट वॉइड गेट का ऑरा फील किया था। और बोलते अगर वो खुला होता तो मेरी ओरिजिनल बॉडी को तो पता चल जाता, लेकिन ये बंदा इंटरेस्टिंग, तो अभी तो सॉवरेन काउंसिल भी इसके पीछे पड़ा हुआ है और मुझे रैंक फाइव का टाओ स्पिरिट फ्रूट भी देना चाहता है। ये थे सीमो मास्टर का अवतार। अब ये अपना ध्यान हटा लेते हैं, पहाड़ पर देखते हैं, थंडर टैटू की तरफ देखते हैं, इनका एक्सप्रेशन और सीरियस हो जाता है कि ये थंडर कल्टीवेटर है और थंडर की मदद से थर्ड स्टेप में बनना लंबा समय हो चुका है, एक ही बंदा आज तक मतलब इधर बीच के समय में थर्ड स्टेप पर जा पाया था, और वो निर्वाणा वॉइड के अर्ली फेज में था, लेकिन मिड फेज वालों को भी फटती थी। इतना हार्ड है मतलब थंडर को डील करना। और ये पूरा अंदाजा लगा लेते हैं कि ये बंदे ने क्यों स्कैटर थंडर क्लैन को डिस्ट्रॉय किया, क्योंकि उसे इटर्नल थंडर बोल्ट चाहिए था। और उससे भी बड़ी बात, उसने लाख कल्टीवेटर्स को एक बार में सील कर दिया है। तो ये बंदा प्लान करके होगा कि उसको पता था कि ग्रेट वॉइड गेट्स में इंजर्ड होऊंगा, तो उसे पता था कि उसे क्या क्या करना है। मतलब ये बंदा बहुत शांत है, बहुत शातिर है और कब क्या करना है उसे पता है। गुड, वेरी गुड। लेकिन इस दौरान एक बार ये उस तरफ फिर से देखते हैं और शॉक्ड थे, क्योंकि जहां पर ग्रेट वॉइड गेट प्रकट हुआ था वहां पर बिल्कुल भी जॉश फ्लेम की ऑरा ही नहीं थी। तो ये और हैरान हो जाते हैं। पहली बार इनका चेहरा पीला पड़ता है कि यार ऐसा कैसे हो सकता है, ये जॉश फ्लेम पे रिलाई नहीं कर रहा है, इसने बस वॉइड गेट अपने सेंस के पूरा होने पर बुला दिया था, ये तो अनहर्ड है, और थोड़ा सा खोल भी दिया था, ऐसा तो कभी नहीं हुआ है। मास्टर सिमो इस समय डर तो गए थे, लेकिन फिलहाल खुद को शांत करते हैं और काफी फास्ट स्पीड से Wanglin की तरफ बढ़ जाते हैं। और इस दौरान जब Wanglin ने वॉइड गेट को बुलाया था तो उस समय ब्लू सील क्लैन को भी, मतलब इसका पता तो चल ही गया था, डाओ मास्टर ब्लू ड्रीम जिथर रोक देते हैं और कमरे से बाहर निकलते। ली कियान में दूर में बैठ के कल्टीवेट कर रही थी, कुछ कहती नहीं। अब उसकी मेमोरीज पहले से आ चुकी थी और वो भी अपने फादर को फॉलो कर दिया। और इस दौरान Dao master blue dream right hand को मूव करते हैं, स्पेस में ब्लू लाइट के बीच में कुछ पिक्चर्स दिखते हैं, और ये अटेम्प्ट था Wanglin का तीन बार वॉइड गेट को ब्रेक करने का। डाओ मास्टर ब्लू ड्रीम ध्यान से देखते हैं और उनका एक्सप्रेशन आखिरी में एकदम शॉक में बदल जाता है। ऐसा Dao master blue dream generally करते भी नहीं थे। और फाइनली बोलते हैं कि तुम्हारे पिताजी ने एक बंदे को अंडर एस्टिमेट कर दिया, कम में आंक लिया, पहली बार मैं गलत हुआ हूँ। और अभी भी इनके आंखों में अविश्वास था। और उधर से उस लड़की का यानी ली क्यान का आवाज आता है कि आप हर बार गलत हो गए, उस बंदे का फ्यूचर कोई देख ही नहीं सकता। अगर आप फाइव मास्टर भी हो, मतलब उनमें से एक हो एंशिएंट स्टार सिस्टम के, तो भी आप नहीं देख सकते। डाओ मास्टर ब्लू ड्रीम कहते हैं मतलब तुम अपने पिताजी को दोषी बना रही हो। इनका एक्सप्रेशन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड था कि अनमे प्यार से बोलती है कि मेरे अभी पूरी मेमोरीज नहीं वापस आई है, अगर मैं भूल गई होती तो बात अलग था, लेकिन जब पूरी वापस आ जाएंगी तो मैं उसको ढूंढने जरूर जाऊंगी। इधर इस समय सीन शिफ्ट होता है और वो जो वुमेन थी युन लो, जो कि Wanglin को डिविनेट कर रही थी, फ्यूचर प्रेडिक्ट कर रही थी, एक लेक के आसपास उसे दिखाया जाता है। यहाँ पर जो बहुत सारे फ्लावर्स थे वो सिकुड़ चुके थे। लेक भी जो था जहाँ पर ये बैठी हुई थी वो काफ़ी वायलेंट हो जाता है, एक वर्टेक्स बनता है। वुमेन आंखें खोलती है और बोलती है पहला जो साइन था कि फ्लावर मुरझाने लगेंगे, दूसरा साइन था कि जो लेक था वो वर्टेक्स में बदल जाएगा, तीसरा साइन था कि थंडर गिरेगा, चौथा साइन है सी ऑफ फायर, पांचवा साइन है आइलैंड का दो भागों में बटना, छठवां साइन है एंसेस्ट्रल रिमेन्स का फट जाना, मतलब तबाह हो जाना। और इस दौरान वुमेन जब बोल रही थी तो यहाँ पर एक बिजली कड़कता है और फिर ये याद करती कि एंसेस्टर ने नौ साइंस दिए थे, तीन आ चुके हैं, मतलब बिजली कड़क चुकी है, चौथे की बारी जो है वो सी ऑफ फायर है। इधर एक स्टार डोमेन को दिखाया जाता है एंशिएंट स्टार सिस्टम में, जहाँ पर बहुत सारे प्लैनेट्स थे, आसपास में कम से कम हजार तो होंगे। यहाँ पर एक फेमस जगह है जिसे फॉलन लैंड कहा जाता है। यहाँ पर तीन सौ बहत्तर छोटे मोटे क्लैन रहते हैं, बट काफ़ी केओटिक माहौल है यहाँ पर। और भाई एक चीज़ मैं पूछना भूल गया था यार, बांग्लादेश वालों भी कैसा माहौल है, मतलब सब चीज़ सही हो गया है? उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे। तो बेसिकली यहाँ पर जो ट्रेडर्स रहते हैं, धोखेबाज, वही लोग ज़्यादा रहते हैं, लेकिन बहुत कम ही लोग यहाँ पर अटैक करते हैं। बीस हज़ार साल पहले एक लार्ज क्लैन यहाँ पर एक ट्रेडर को हंट करने आया था, लेकिन जब यहाँ पर वो एंटर करता है तो ये लोग आगे नहीं बढ़ते। लेकिन जब ये वापस जा रहे थे तो एक हवा का झोंका चलता है और हज़ार कल्टीवेटर्स मारे जाते हैं, मतलब जो लोग पीछा करते हुए आए थे। अब ये रूमर भी हो सकता है। एक और रूमर था, जो पांच मास्टर्स हैं उनमें से एक है डेविल मास्टर नाइन हेवंस, वो सीक्रेटली यहाँ पर आए थे, बट उन्हें भागना पड़ा था सीरियस इंजरीज के साथ, और उन्होंने एक शपथ लिया था कि इस फॉलन लैंड में वो कभी नहीं आएंगे। एक और रूमर था कि हजारों लाखों साल पहले यहाँ से, मतलब यहाँ पर एक बंदा सॉवरेन काउंसिल से कुछ चुरा के आया था। सॉवरेन काउंसिल भी यहाँ पर नहीं आना चाहते थे, सौ साल का एग्रीमेंट करके उन्हें वापस जाना पड़ा था। इसलिए फॉलिंग लैंड काफ़ी मिस्टीरियस माना जाता है। तो इसीलिए बहुत सारे लोग जब अपनी जान बचानी रहती है तो यहाँ पर आ जाते हैं। और एंशिएंट स्टार सिस्टम में ये जगह काफ़ी फेमस हो चुका था, ट्रेडिंग वगैरह के लिए भी अच्छा रहता है। और Wanglin अब यहीं पे आ चुका था फॉलन लैंड में, और एक केव के अंदर बैठा हुआ था जो कि माउंटेन के अंदर ही बनता है। इसके प्लेस के बारे में इसे पता चल गया था, क्योंकि जब उसने उस बंदे की मेमोरीज को देखा था तो पता चल गया था एंशिएंट स्टार सिस्टम में कौन कौन सा क्या जगह है। बाकी जगह से काफ़ी सेफ है, हालांकि पूरी तरह से सेफ नहीं है, क्योंकि यहाँ के लोग भी तो आप पर अटैक कर ही सकते हैं। यहाँ पर पिल्स वगैरह, क्रिस्टल्स वगैरह भी बेचे जाते हैं। तो Wanglin ने बहुत सारे पिल्स बेचकर सौ साल का ये गुफा ले लिया था और फिलहाल ये अपनी इंजरीज को रिकवर कर रहा था। फिजिकल इंजरीज तो रिकवर कर चुकी थी इसका फिजिकल बॉडी की वजह से। इस दिन, मतलब एक दिन की बात है, ये अचानक से आंखें खोलता है और गुफा के बाहर में कोई तो प्रकट होता है और अंदर एंटर करता है। फिलहाल ये जो बंदा आता है मास्टर कह के बुलाता है कि मैं वापस आ चुका हूँ। पिल्स का यहाँ पर ठीक ठाक दाम है, ट्रेजर से भी ज़्यादा। यहाँ पर एक प्रकार का पपेट भी है, स्ट्रॉन्ग नहीं है लेकिन पॉपुलर है। ये था जोंग बिग रेड, जो कि बहुत एक्साइटेड था।
और wang lin जब यहाँ पर आया था इसे बाहर इसलिए निकाला था क्योंकि ये बंदा एंशिएंट स्टार सिस्टम का है, तो कोई इस पर शक भी नहीं करेगा। और wang lin ने इसके हार्ट को चेक किया था इसको रिलीज करने के बाद, इसे पता चला था कि यार इस बंदे को बिल्कुल भी नफरत नहीं है कि स्कैटर्ड थंडर क्लैन डिस्ट्रॉय हो गया, उसे बस एक ही चीज़ था कि उसे स्ट्रांग बनना है और wang lin के साथ रहना है, और उसे अपना बदला भी लेना था। किससे? जू लिगुओ से, क्योंकि wang lin ने जब इसे अंदर डाला था तो जू लिगुओ ने इसे बहुत परेशान किया था क्योंकि उसका कल्टीवेशन थोड़ा ऊपर है। अब पपेट के बारे में wang lin इससे पूछता है तो ये बताता है कि हाँ मास्टर ये पपेट बहुत एक्सपेंसिव है, पता नहीं किस मटेरियल से बना है, लेकिन ये नॉर्मल कल्टीवेटर जैसा पावर भी दिखा सकता है, इसका डिवाइन सेंस भी है, मतलब इसके अं-, अंदर इंटेलिजेंस भी है। wang lin इस दौरान पूछता है कि क्या फायर स्पैरो क्लैन का कुछ न्यूज़ मिला? अब ये बंदा बताता है कि नहीं यहाँ पर ज़्यादा मेंबर्स तो नहीं है इस प्लेनेट पर, लेकिन कुछ इन्फॉर्मेशन के हिसाब से वो एक फायर एट्रीब्यूट का यहाँ पर प्लेनेट है जहाँ पर ये लोग इकट्ठा होते हैं। अब वो कौन सा प्लेनेट है मुझे भी उतना आइडिया नहीं है। wang lin ये जानता था इसका थंडर एसेंस कंप्लीट तो हो चुका है, बट उसमें कुछ फ्लॉज हैं, कुछ कमियां हैं। लेकिन मेन इसका रीजन यहाँ पर आने का यही था एंशिएंट स्टार सिस्टम में कि अपने फायर एसेंस को पूरा करेगा, वर्मिलियन बर्ड की अवेकनिंग करेगा, तो इसे फायर अच्छा खासा चाहिए था और फायर स्पैरो क्लैन इसके नज़र में था। लेकिन फायर स्पैरो क्लैन में घुसना उतना आसान नहीं था जितना स्कैटर्ड थंडर क्लैन में था, और ये शायद कर भी पाता, लेकिन एंशिएंट स्टार सिस्टम वाले इसको शिकार करने में लगे थे। और wang lin फिलहाल जोंग बिग रेड को कुछ पिल्स देता है कि जाओ पपेट खरीद के लाओ। बिग रेड बोलता है कि मास्टर यहाँ पर कल्टीवेशन फर्नेसेस भी बिक रही, बिक रही हैं, मतलब लड़कियाँ। wang lin इसे जैसी डांटता है ये तुरंत भाग जाता है। जोंग बिग रेड काफ़ी क्लेवर था और उस जगह पर जाता है जहाँ पर इससे वो पपेट चाहिए था। एक ओल्ड मैन बाहर आते हैं और पिल्स को देखकर काफ़ी खुश होते हैं कि यार ये तो हाई क्वालिटी के पिल्स है, मेरे कल्टीवेशन के लिए भी सही है। और फिलहाल ये पूछते हैं कि लिटिल ब्रदर जोंग तुम्हारे मास्टर का कल्टीवेशन क्या है? ये यंग स्टेज बिग रेड समझ जाता है, बस इतना बोलता है कि मेरे मास्टर का कल्टीवेशन हेवन पियर्सिंग है, मुझे नहीं पता क्या है, लेकिन मैंने देखा है मास्टर को निर्वाणा स्क्रायर वगैरह को तो आराम से मारते हुए एक अटैक में। ओल्ड मैन सोचता है कि मतलब क्या ये सही बोल रहा है या गलत, बट क्या ही फ़र्क पड़ता है, लेकिन जो भी है पिल्स ऐसे निकाल सकता है, इससे पंगे लेके मतलब नहीं है। और ये बंदा इसकी तारीफ करता है कि आपका भी cultivation little brother Zong future में आगे बढ़ेगा क्योंकि आपके पास ऐसे मास्टर है, लेकिन तब आप मुझे मत भूलना। ये बंदा बेसिकली बहुत होशियार था, इसके यानी बिग रेड के ट्रेजर चुराना चाहता था, लेकिन जब से पता चला था मास्टर है इसके पास तो थोड़ा सावधान था। इसे पता चल गया था यार ये सोल फॉर्मेशन पे है, इसका मास्टर बहुत पावरफुल है। और बिग रेड कहता है यार मुझे वो पपेट चाहिए, मेरे मास्टर ने बोला है। अब ये ओल्ड मैन भी बताता है यार वो पपेट खरीदना इतना आसान नहीं है, अगर हम मेन प्लेनेट पर होते तो थोड़ा ईजी भी होता, लेकिन यहाँ पर ज़्यादातर पपेट्स जो है वो डार्क स्कॉर्पियन क्लैन वाले कंट्रोल करते हैं, बहुत डोमिनेटिंग लोग हैं, प्राइस भी अच्छा खासा महंगा मांग लेते हैं। बट बिग रेड फिर भी कहता है यार प्राइस का कोई टेंशन नहीं है, चल सकते हैं।
तो, तो फिलहाल ये लोग आगे की तरफ बढ़ जाते हैं। ये रुइंस टाइप सिटी था, वेस्टर्न पार्ट में आगे बढ़ते हैं, हॉल के अंदर एंटर करते हैं। बिग रेड थोड़ा सा ट्रेम्बल करता है क्योंकि अंदर से कोल्ड ऑरा यहाँ पर ये फील करता है हर एक डायरेक्शन से, और ये कोल्ड ऑरा इसकी बॉडी में एंटर करने लगता है और ये खून की उल्टी करता है। ओल्ड मैन थोड़ा सा अच्छे थे और तुरंत ही सर झुका के कहते हैं कि हमारा कोई बुरा इरादा नहीं है, हम बस एक पपेट खरीदना चाहते हैं। हॉल काफ़ी बड़ा था और इसके अंदर सेंटर में एक स्टैचू था जो कि डार्क था, एक स्कॉर्पियन का स्टैचू था और यहीं से वो चिलिंग और आ रहा था। अब अंदर से आवाज़ आता है कि तुम दो सोल फॉर्मेशंस के बंदे पपेट खरीदना चाहते हो। ये बंदा चालीस साल का होगा जिसने बोला था, और इसके थर्ड आई के बीच में एक स्कॉर्पियन का मार्क बना हुआ था। जोंग बिग रेड एकदम रेस्पेक्टफुली एक गहरी सांस लेता है और पिल दिखाता है इन लोगों को कि मैं इन पिल्स के बदले पपेट खरीदना चाहता हूँ। मिडिल एज मैन पिल को देखते कि यार ये तो सोल पिल है, और ये पूछते कितने हैं तुम्हारे पास। बिग रेड बोलता है एक है। तो एक इसने दिया था, तो ये एक और निकालता है। अब दो लोग पिल्स देख रहे थे और फिलहाल यहाँ पर एक पपेट प्रकट होता है जिसका पावर लेवल ज़्यादा नहीं था, सोल फॉर्मेशन पर ही था, और ये बोलते हैं इन पिल्स के बदले तुम्हें यही पपेट मिल सकता है और निकलो यहाँ से। जोंग बिग रेड को थोड़ा सा रिग्रेट होता है और फिलहाल यहाँ से ये दोनों निकल जाते हैं। फिलहाल अंदर में इधर बात चल रहा था कि सोल पिल्स रैंक नॉर्मल है बट सोल इनके अंदर जो है वो बैड नहीं है, मतलब ठीक ठाक है। और इन दो कल्टीवेटर्स में से एक को पकड़ लो और दूसरे को इंजर्ड कर दो कि जहाँ पर भी ये जाए और डिवाइन सेंस मार्क छोड़ दो, हम जा सके, और ऐसे मैटर्स के बीच में मुझे मत लाना। फिलहाल ये दो बंदे अपना जा रहे थे और बात कर रहे थे कि यार सच में ये स्कॉर्पियन क्लैन वाले बहुत डोमिनेटिंग है, और बिग रेड भी अब निकल जाता है। पर तभी अचानक से यहाँ पर दो रेज ऑफ लाइट आगे बढ़ती है, एक ओल्ड मैन की तरफ और एक बिग रेड की तरफ, और तुरंत ही एक black rays of light Zong big red के बैक से टकराती है। ये तुरंत ही खून की उल्टी करता है और भागने लगता है। बिग रेड को भागता देख फिलहाल ये लोग छोड़ देते हैं और जो ओल्ड मैन था उसे तो बेहोशी कर देते और ये सोचता है कि यार मैंने गलत तरीके से ट्रीट किया, बहुत सारे लोगों का मेरे पे ध्यान आ गया, काश मेरा कल्टीवेशन ऊपर होता जस्ट लाइक जूली हो, तो ऐसा नहीं होता, मुझे स्ट्रांग बनना पड़ेगा। और फिलहाल एक घंटे बाद ये Wanglin के गुफा के करीब पहुंच जाता है। बिग रेड फिर से उल्टी करता है। Wanglin आंखें खुलता है और पूछता है कि पपेट कहाँ है। पपेट को बिग रेड दिखाता है। Wanglin देखता है, पपेट को देख लेता है और बोलता है तुम इंजर्ड कैसे हुए। और फिलहाल ये पूरी बातें बता देता है कि कोई नहीं मास्टर, मुझे पपेट तो मिल गया, इंजरीज तो रिकवर हो जाएंगे क्लोजर कल्टीवेशन में जाके। Wanglin कुछ बोलता नहीं और बिग रेड फिर बोलता है कि मास्टर आप यहाँ पर इसलिए आओ ताकि बच सको, तो इतना तो मैं सह सकता हूँ। बट Wanglin का गुस्सा बढ़ जाता है कि क्या पॉइजनस मेथड उन्होंने यूज़ किया, तुम इतना ईजिली रिकवर नहीं कर सकते। उसने थोड़ा सा अपना कल्टीवेशन तुम्हारे बॉडी में छोड़ा है, एक डिवाइन सेंस भी छोड़ा है, और तुम मेरे साथ ही हो एक तरह से, तुम सह सकते हो बट मैं नहीं। Wanglin एग्जिट की तरफ बढ़ता है और बिग रेड बोलता है मास्टर Wanglin बोलता है, रास्ता मुझे दिखाओ, कहाँ पर हैं वो लोग। अब बिग रेड भी गहरी सांस लेता है, इसके अंदर भी किलिंग इंटेंट था और ये Wanglin को लेकर उस तरफ बढ़ जाता है। और फिलहाल ये लोग डार्क स्कॉर्पियन स्कॉर्पियन क्लैन जहाँ पर था वहां पर आ चुके थे। Wanglin इसके आंखें मानो टॉर्च के समान खुलती है और बोलता है कि तीन गिनती के अंदर लोग यहाँ से निकल जाओ, नहीं तो ये शहर तबाह होने वाला है। बहुत सारे कल्टीवेटर का एक्सप्रेशन बदल जाता है, कुछ तो खून की उल्टी करने लगते हैं आवाज में, क्योंकि लॉ पावर था। अब मेन हॉल को दिखाया जाता है जहाँ पर एक मिडिल एज्ड मैन बैठे हुए थे और एक ओल्ड मैन थे जैंग नाम के, जो कि डर रहे थे। मिडिल एज मैन भी जैसे Wanglin का आवाज पहुंचती ये खून की उल्टी करने लगते, खड़े होते हैं। जितने भी डार्क स्कॉर्पियन के कल्टीवेटर थे सभी खड़े हो जाते हैं। एक यंग मैन था, मतलब जो ज़्यादा पावरफुल था, सेकंड फ्लोर पर, उसका भी चेहरा पीला पड़ जाता है। तीन गिनती निकल जाती है, मतलब तीन सांस भर, और यहाँ पर चारों तरफ थंडर इकट्ठा होने लगता है, एक थंडर का जाला बन जाता है और पूरे शहर पे गिरता है। शहर धीरे धीरे तबाह होने लगता है और लोग इस समय देखते हैं, वो जो ओल्ड मैन जांग को इन्होंने पकड़ा था वो भी देखता है कि यार ये है जोंग बिंग रेड के मास्टर। और मिडिल एज मैन जो कि इसे पकड़ के लाया था ओल्ड मैन को, वो तो एकदम मतलब समय समझ में नहीं आता उसको। जोंग बिग रेड काफ़ी एक्साइटेड था और Wanglin पूछता है उस मिडिल एज मैन की तरफ देखकर, क्या ये वही है जिसने तुम्हें हर्ट किया था? तो स्टोरी यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं फिर कल एक नए Video के साथ।